एक बार की बात है, एक गाय का निधन हो जाता है और वह यमलोक पहुंचती है। तभी उसे अपने सामने यमराज दिखाई देते हैं। यमराज उससे बोले, गाय तुम तो बहुत ही सौभाग्यशाली हो जो तुम एक सेठ के यहाँ रही। सेठ के यहाँ तो तुम्हें बेहद आराम से रही होगी। वैसे तुम्हारे कर्म बहुत अच्छे हैं, मांगो तुम अगले जन्म में क्या बनना चाहोगी। तभी गाय बोली, हे प्रभु, आप मुझे कुछ भी बना दीजिए, परंतु किसी इंसान के यहाँ बंधन युक्त जीवन मत दीजिए। अगर आप मुझे पशु भी बनाते हो तो ठीक है, लेकिन किसी इंसान के यहाँ रहना पड़े। उसकी यह बात सुनकर यमराज हैरान हो गए। वह बोले, हे गाय, तुम ऐसा क्यों बोल रही हो? इंसान धरती के सबसे बुद्धिमान प्राणी होते हैं, उनके कारण तुम जंगली जानवरों से सुरक्षित रहती हो। तब गाय बोली, हाँ प्रभु, आप सही कहते हो, इंसान बुद्धिमान प्राणी होते हैं। केवल धरती लोक में ही नहीं अपितु समस्त ब्रह्मांड में इंसान देवताओं से भी बुद्धिमान होते हैं। आपका कभी उनसे पाला नहीं पड़ा है, आप शायद इसीलिए ऐसा कह रहे हैं। तब यमराज बोले, हे गाय, तुम ये क्या कह रही हो? इंसान देवता से भी ज्यादा बुद्धिमान है, ये कैसे संभव है? देवताओं से बुद्धिमान? यमराज यह कहकर हंसता है, मैं इनकी आत्माओं से रोज खेलता हूँ, अगर ऐसा होता तो क्या ये मेरे नियंत्रण में रहते? तब गाय बोली, प्रभु आपका कभी जीवित इंसान से पाला नहीं पड़ा है, वरना आपको भी पता रहता। ये सुनकर यमराज बोले, हे गाय, चलो मैं एक शर्त रखता हूँ। यदि मैं एक जिंदे इंसान को झुका देता हूँ, वह हार मान लेता है, तो तुम्हें वापस इसी सेठ के गाय का जन्म दिया जाएगा। लेकिन अगर मैं उस इंसान को शर्त नहीं हरा पाता हूँ तो तुम्हें मनचाहा जीवन दे दिया जाएगा। अब गाय बोली, ठीक है प्रभु, जैसी आपकी इच्छा, यह शर्त मुझे मंजूर है। यमराज बोला, चलो ये काम तुम्हारे मालिक से ही करता हूँ। और वह गाय के मालिक सेठ को धरती लोक से जीवित ने का आदेश दे देता है। जब यमराज का दूत उसे रास्ते में उठाकर ला रहे होते हैं, तब खुद को उड़ता देख सेठ बोला, अरे कौन हो तुम, मुझे कहाँ ले जा रहे हो? तब यमदूत बोला, यमलोक ले जा रहे हैं। खुद को जिंदा देख एक किताब में उसने कुछ लिख दिया। जब यमलोक में सेठ पहुंचता है तो यमराज उसे देख बोला, आ गए मनुष्य। सेठ हिम्मत जुटा कर बोलता है, यमराज महोदय कृपया इज्जत से फरमाइए। वह किताब खोलकर यमराज को दिखा देता है जिसमें लिखा था, यह मनुष्य मेरा अवतार है, अब तुम्हारा कार्यकाल पूरा हुआ मान्यवर, इसे अपना सिंहासन सौंप दो। और नीचे विष्णु जी के हस्ताक्षर थे। यमराज ने ऐसा ही किया। अब वह यमलोक पर सेठ का अधिकार हो गया। उसने सारा यमलोक उस मनुष्य को सौंप दिया। उसने स्वर्ग नरक के सारे नियम खत्म कर दिए। अब सबको केवल स्वर्ग ही मिलने लगा। इससे मृत्युलोक में हाहाकार मच गया। स्वर्ग की जनसंख्या बढ़ गई, नरक में ताले लग गए। यमराज बेचारा परेशान होकर यमलोक के बाहर बैठा था। तभी विष्णु जी वहां आए और यमराज से बोले, मान्यवर ये क्या हो रहा है? आपके शासन में नरक में ताले, ऐसा क्यों? तब यमराज बोला, प्रभु क्या क्यों, क्यों आप मुझे कष्ट दे रहे हो? आपने ही तो हमें कार्य से हटा दिया था और इस इंसान को सिंहासन देने के लिए कहा था। विष्णु जी हंसे और बोले, यमराज तुम यमलोक में किसी जीवित मनुष्य को तो नहीं ले आए? तब यमराज ने कहा, हाँ प्रभु। विष्णु जी बोले, बस उसने तुम्हें मूर्ख बनाया है, मैंने तुम्हें ऐसा कोई आदेश नहीं भेजा था। ये केवल उस मनुष्य की तुमसे बचने की तरकीब थी। यह देखकर यमराज का सिर चकरा जाता है और वह उस गाय के पास जाकर उससे बोला, हे गाय, मैं हार मानता हूँ, ये मनुष्य वाकई में चालाक होते हैं। इस तरह एक मनुष्य ने यमराज को मात दे।